Hello friends, welcome to my YouTube channel fun library. स्वागत है मेरे एक नए वीडियो में और इस वीडियो में मैं बात करूंगा free fire के top 5 guns के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। और नंबर 5 पे है हमारा M eighteen eighty seven shotgun, जिसमें जो है एस जी एम ओ लगता है। ये गन कुछ आपको इस तरीके से जो है आपको इस तरीके से लुक है इसका, और ये बेसिकली क्लोज रेंज के लिए होता है। तो चलिए एक बार देखते हैं इसका परफॉर्मेंस बैटल ग्राउंड पे। तो बता दूं मैं आपको, जो ये एम एटीन एटी सेवन है इसका डैमेज काफ़ी ज़्यादा होता है, अप्रॉक्स 170 का जो है डैमेज देता है। यानी कि अगर आपने बॉडी पे एक बार हिट किया तो 170 का डैमेज तो देगा ही देगा। और अगर आपने ड्रैग लिया है और हेड शॉट मारा है तो आपका एनिमी एक शॉट में ही जो है आप किल कर सकते हैं उसको। तो बेसिकली ये क्लोज रेंज के लिए अगर आप घर के अंदर है और तब आपकी कोई कॉम्बैट होती है तो बेसिकली ये तब उस फाइट के लिए, क्लोज रेंज फाइट के लिए जो है काफ़ी जो है पावरफुल गन है और एक्यूरेसी अच्छी देता है। रेंज आप इसका 40 मीटर्स तक का जो है इसको यूज़ कर सकते हैं, बट 15 टू 20 मीटर्स में जो है बहुत अच्छा परफॉर्म करती है ये गन। तो इसलिए जो है हमने इसको रखा है नंबर 5 पे। तो चलिए देखते हैं हम अपनी नंबर 4 कैटेगरी का गन। और नंबर 4 पे है हमारा M P forty sub machine gun. ये गन जो है बहुत ही लाजवाब गन है। ड्रैग के लिए तो बहुत स्मूथ ड्रैग लगता है इसमें, ड्रैग आप बहुत अच्छा ले सकते हैं। ड्रैग घर के बाहर के कॉम्बैट्स में ये काफ़ी जो है हेल्प करता है, काफ़ी ज़्यादा जो है अच्छा परफॉर्म करता है। इस तरीके का कुछ लुक होता है इसका एम पी फोर्टी का। तो चलिए देखते हैं बैटल ग्राउंड पे इसका परफॉर्मेंस। तो ये गन जो है बेसिकली डैमेज जो है 2020 का देती है। रेट ऑफ फायर एक्चुअली इसका बहुत ज़्यादा होता है, 83 का रेट ऑफ फायर है, यानी कि एक बार में जो है ये कई सारे राउंड फायर कर देती है, जिसकी वजह से जो है आ, अगर आपके एनिमी पे सारे आ, जो है शॉट्स लगते नहीं हैं तो कुछ शॉट्स मतलब कुछ हिट्स तो ज़रूर होते हैं, और 2020 के हिसाब से उस पर काफ़ी डैमेज होता है। तो अगर किसी एनिमी का एनर्जी पहले से ही हाफ है और अगर आपने कुछ शॉट्स उस पर हिट कर दिए तो एनिमी डाउन हो जाता है आपका। और अगर इससे आप ड्रैग लगाना आप जानते हैं तो ये गन आपके लिए बहुत अच्छी रहेगी, और आप इसको ड्रैग अगर आप इससे लगाते हैं तो आपको बहुत ही मज़ा आने वाला है। ड्रैग तो बहुत ज़्यादा स्मूथ लगता है इससे, और आपको बस एम करना है और आपको जो है बस स्प्रे करते रहना है। आपको जो है फायरिंग बटन को थोड़ा सा ऊपर की तरफ ड्रैग करते रहिए और स्प्रे कर दीजिए, आपका एनिमी डाउन। तो एम पी फोर्टी जो है बहुत ही बेस्ट गन है अपनी कैटेगरी की। इसमें एक्चुअली और भी गन्स हैं, एम पी फाइव वो भी अच्छे परफॉर्म करती है, यू एम पी होता है, यूजुअली अगर आपको वो मिल जाए तो आप उसको भी मत मिस कीजिए, क्योंकि वो भी बहुत अच्छी गन है और काफ़ी ज़्यादा राउंड फायर करती है और आ, जो है परफॉर्मेंस वाइज वो भी बहुत अच्छी है। पी नाइन्टी जो है पी नाइन्टी बहुत ज़्यादा लोग यूज़ करते हैं और परफॉर्मेंस वाइज तो वो भी बहुत अच्छी है। और मतलब अपनी मिड रेंज में जो है ये एम पी फोर्टी बहुत अच्छा परफॉर्म करती है। अदर गन्स भी अच्छा परफॉर्म करती है, बट I would suggest कि आप ये लीजिए, एक बार आप इसको चला के दीजिए, देखिए, और अगर एक बार आप चलाएंगे तो आप डेफिनेटली आप शॉर्ट रेंज के लिए आप इसको ज़रूर चूज़ करेंगे। तो ये हमारा था फोर्थ नंबर पे एम पी फोर्टी। तो चलिए बढ़ते हैं आगे अपनी थर्ड नंबर के लिए, देखते हैं नंबर थर्ड पे कौन सी गन क्वालिफाई करती है। तो नंबर थ्री पे है हमारा स्कार एल, और मैं आपको बता दूं स्कार एल जो है बहुत ही एक दमदार गन है और काफ़ी specifications जो है इसके बहुत आ, आ, मतलब ज़्यादा वेरी नहीं करते इसके रेंज के गन से, बट स्टिल ये परफॉर्मेंस वाइज थोड़ा सा बेटर जो है आपको मिलेगा। जब आप इसको यूज़ करेंगे तो थोड़ा सा आपको लगेगा कि हाँ रिकॉइल कम है तो एक्यूरेसी थोड़ी सी इसकी बढ़ जाती है, और रेंज की बात करें तो रेंज भी काफ़ी ज़्यादा कवर करती है। तो इस तरीके का कुछ लुक है। चलिए देखते हैं बैटल ग्राउंड पे इसका परफॉर्मेंस कैसा है। तो बैटल ग्राउंड पे जो है यूजुअली ये लॉन्ग रेंज के लिए होता है गन। तो अगर आप ओपन में हैं, आप स्प्रिंट करके फायर करना चाहते हैं, आप जो है ओपन में इस तरीके से हाइट लेके कवर लेके फायर करते हैं, तो ये गन बहुत अच्छा है। स्कोप वगैरह का यूज़ करके आप इसमें लेवल थ्री का जो है फोर ग्रिप मज़ल और जो है स्टोक वगैरह लगा के आप इस, इसको यूज़ कर सकते हैं। बहुत अच्छा परफॉर्मेंस है इसका। आ, इसकी सबसे अच्छी बात है इसका रेट ऑफ फायर और इसका रेंज। इसकी रेंज ये एक्चुअली सिक्सटी मीटर्स तक का रेंज कवर करता है और डैमेज जो है ये ट्वेंटी एट का देता है एक पर शॉट, और इस वजह से जो है इसका थोड़ा सा रेट ऑफ फायर जो है इंक्रीज़ होने की वजह से ये थोड़ा सा परफॉर्मेंस वाइज थोड़ा सा बेटर होता है। ऐसा नहीं है कि खाली यही गन है जो हो अपनी इसकी रेंज का जो है जो है अच्छा परफॉर्म करता है। एक्चुअली स्कार के अलावा भी बहुत अच्छे अच्छे गन्स हैं, एम फोर्टीन है, एस के एस है, अब बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं ये गन। फार्मास है, बहुत बढ़िया जो है इससे परफॉर्मेंस देता है। और ए के फोर्टी सेवन हो गया, ए के फोर्टी सेवन की एक जो है मतलब जो आपको अच्छी नहीं लगेगी इसमें वो ये है कि मतलब एक्यूरेसी इसकी कम है, क्योंकि इसका रिकॉइल ज़्यादा होता है तो एक्यूरेसी उससे डिक्रीज़ हो जाती है उसकी। और एक्स एम एट वगैरह है, एक्स एम एट भी बहुत अच्छी चलती है, but still out of these I personally feel कि स्कार जो है बेटर परफॉर्म करती है, क्योंकि uh, मैंने इन सबको लेके खेला खेल के देखा हुआ है और मुझे लगता है कि स्कार uh, जो है आपको चूज़ करना चाहिए आउट ऑफ these. तो इसलिए जो है स्कार नंबर थ्री पे है। तो let's see, let's move on to number two. Let's see uh, which gun qualifies for the number two position.
और नंबर टू पे है हमारा ग्रोज़ा, जो कि एक ए आर गन है, लॉन्ग रेंज गन, जैसा कि ये आपका स्कार है, उस तरीके उस रेंज का ही गन है आपका ग्रोज़ा। बट ग्रोज़ा जो है एक क्लास आगे है स्कार से, क्योंकि ये सब एक्चुअली उसके स्पेसिफिकेशन पे बेस्ड होता है। हर गन की क्वालिटी उसकी स्पेसिफिकेशन पे बेस्ड होता है एक्चुअली, राइट, कि मतलब उसमें वो किस रेंज तक कवर करता है, उसका रेट ऑफ फायर क्या है, एक्यूरेसी कितनी देता है और रिकॉइल कितना करता है। तो जो है ग्रोज़ा जो जिसने भी कंपनी ने बनाया है बहुत बढ़िया गन बनाया है। इसका जो है स्पेसिफिकेशन में बहुत लाजवाब है। मैं आपको बैटल ग्राउंड पे दिखाता हूँ ये परफॉर्म करके कैसा जो है ये परफॉर्म करता है। तो चलिए बैटल ग्राउंड पे देखते हैं। तो ग्रोज़ा का जो मैं बता दूँ आपको, डैमेज जो है थर्टी सेवन का देता है और रेंज जो है स्कार से बहुत ज़्यादा कवर करता है। स्कार का सिक्सटी था, इसका रेंज जो है सेवेंटी फाइव मीटर्स तक का है। तो आप उसको बाहर ओपन में तो बहुत अच्छा यूज़ कर सकते हैं, इसका स्कोप वगैरह लेवल थ्री का यूज़ कर सकते हैं और आई मीन स्कोप यूज़ करके और लेवल थ्री के इसके एसेसरीज़ यूज़ करके आप इसको बहुत अच्छा यूज़ कर सकते हैं। और क्योंकि रिलोडिंग भी इसका थोड़ा कम होता है, रेट ऑफ फायर ज़्यादा है और एक्यूरेसी स्मूथ, एक्चुअली एक, एक स्मूथ गन है, राइट। तो इसमें आप ड्रैग भी बहुत अच्छा मार सकते हैं, इससे आप लॉन्ग रेंज के जो है शूट्स कर सकते हैं। तो एक बेसिकली ये लॉन्ग रेंज की एक बहुत स्मूथ गन है जिसको आपको मिस नहीं करना चाहिए। यूजुअली आपको ये मिलेगा नहीं वैसे आपको लूट्स वगैरह में। तो ये वैसे बेसिकली आपका जो आपका जिस तरीके से जो आपका मतलब ऊपर से लूट्स आते हैं, एरोप्लेन से ड्रॉप्स आते हैं, उस ड्रॉप्स में ही आपको ये गन मिलता है। आपको यूजुअली ऐसा नहीं मिलेगा, बट स्टिल अगर आपको किसी आपने किसी को किल किया, अगर आपको ये मिलता है तो डोंट लीव दिस, आपको ये ज़रूर लेना चाहिए क्योंकि ये गन बहुत बहुत बेटर परफॉर्म करती है अपनी रेंज के गन्स के मुकाबले। तो इसलिए भी जो है ग्रोज़ा जो है नंबर टू का जो है हकदार जो है, है। और तो ये हमारा जो है ग्रोज़ा था। ग्रोज़ा की परफॉर्मेंस आप एक बार यूज़ कीजिए, आप देखिए इसकी परफॉर्मेंस कितनी स्मूथ चलती है। तो इस वजह से जो है ये नंबर टू पे आने के लिए एलिजिबल था। तो देखते हैं नंबर टू का हो गया, नंबर वन पे देखते हैं कौन सा गन जो है क्वालिफाई करता है। और नंबर वन के रैंकिंग पे है हमारा A W M Arctic warfare machine, जो कि जो है जिसको किंग ऑफ free fire कहा जाता है। अगर आपको ये गन मिल जाती है तो यू आर वेरी लकी और आपको मतलब गेम में बहुत एडवांटेज मिलने वाला है। आ, मैं आपको बताऊंगा आगे कि आ, क्यों एडवांटेज मिलने वाला है, क्योंकि ये गन जो है डैमेज वाइज इसका स्पेसिफिकेशन जो है बहुत बहुत ज़्यादा जो है दमदार गन बनाया है। इसको स्पेसिफिकेशन में बहुत अच्छा इस पर काम किया हुआ है। तो इस तरीके का कुछ इसका लुक होता है। तो चलिए एक बार देखते हैं। और वैसे मैं बता दूं आपको, क्योंकि अभी हम ट्रेनिंग थोड़ा सा आ, आ, लॉन्ग रेंज का ट्रेनिंग नहीं है ये, थोड़ा सा आ, मतलब क्लोज रेंज ट्रेनिंग है। तो इसमें इसको यूज़ करना मतलब इतना इम्पैक्टफुल नहीं होता ये, क्योंकि सारे प्लेयर आपके आसपास होते हैं। तो आ, आप उस तरी उस टाइम पे आप ए डब्ल्यू एम लेते हैं जो कि एक स्नाइपर गन है जो कि दूर के शॉट के लिए होता है। फिर भी कोई बात नहीं, मैं आपको दिखाता हूँ इस वीडियो में, आ, कोशिश करता हूँ मैं आपको कि दिखाऊँ कि ये किस तरीके से परफॉर्म करती है। तो चलिए देखते हैं। तो हमारा जो ए डब्ल्यू एम है इसका डैमेज जो होता है 150 पर शॉट होता है। तो बस आपने एम करना है, आपके एनिमी को स्प्रे करना है, शूट करना है, और ये 150 तक का डैमेज एक बार में जाती है। अगर आपका हेड शॉट आप ले लेते हैं तो एक शॉट में ही आप अपनी एनिमी को ढेर कर सकते हैं। इसका रेंज जो है एक्चुअली मैं बता दूँ two hundred and two hundred metres तक का रेंज है इसका। तो आप इसे बहुत दूर तक के प्लेयर को एट टाइम जूम करके इसके स्कोप से देख के आप उसको मार सकते हैं। बहुत ज़बरदस्त गन है। और आप अगर आप किसी भी दूर एरिया में आप अगर कवर लेके मारते हैं, किसी ओपन ग्राउंड पे आप मारते हैं कवर लेके, तो ये बहुत आप आपका ओपोनेंट को पता भी नहीं चलेगा आप कितनी दूर से आप उसको मार देंगे। तो इसका जो है गन का स्पेसिफिकेशन, सारे स्पेसिफिकेशन इसके सुपर स्पेसिफिकेशन है। एक्यूरेसी भी 90 का देता है, जो कि काफ़ी बहुत सारी गन से तो बहुत सारी गन तो इसके आसपास भी नहीं है, राइट। तो आ, ऐसा नहीं है कि स्नाइपर गन में ओनली आपके पास ए डब्ल्यू एम का ही ऑप्शन है, आप और भी गन चूज़ कर सकते हैं। कार 98 के है हमारे पास, सी जी फिफ्टीन है, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। बट अगर आप बिगनर हैं तो आप यूजली प्रेफर कीजिए कार 98 और ए डब्ल्यू एम यूज़ करने का, क्योंकि सी जी फिफ्टीन थोड़ा डिफ़िकल्टी आती है उसको यूज़ करने में। बट स्टिल ये तो, ये तीनों गन ही है best. But out of these A W M I would recommend you to you know go with A W M, because ये गन जो है uh, इसका तो कोई मुकाबला ही नहीं है, जस्ट ऑसम गन। तो I personally feel कि ये गन बहुत ही uh, जो है ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करती है। आप एक बार इसको लीजिए, परफॉर्म करके देखिए, आप यूज़ करके देखिए, आप उसको you will definitely gonna like this gun. तो ये हमारा था नंबर वन पोजीशन पे। तो आउट ऑफ ये जो मैंने आपको ये टॉप फाइव गन्स के बारे में बताया, तो ये जो है मेरे रिकमेंडेड गन्स हैं। तो आप ऐसा नहीं है कि आपको यही चूज़ करना है, आप इसके अलावा कोई बेटर नहीं है। I won't say that. ये also depend it also depends कि आप किस तरीके से खेलते हैं, राइट, और प्लेयर कैसा है उस पर भी डिपेंड करता है। तो ये सब चीज़ों पे भी आपका जो है डिपेंड करता है आ, कि आप किस तरीके की गन चूज़ किए और आपका गन मतलब आपका गेम कैसा जाएगा। तो आप क्योंकि एक प्रो प्लेयर जो है एक छोटी गन लेके भी किल कर सकता है एक ओपोनेंट को, और एक नूब जो है अगर आप उसको कितनी भी अच्छी गन दे दे वो अपोनेंट को मार नहीं पाएगा, राइट, क्योंकि उसको यूज़ करना नहीं आता। तो आप इसको प्रैक्टिस कीजिए, थोड़ा सा आप गन्स वगैरह लेके ट्रेनिंग मोड पे थोड़ा खेलिए, प्रैक्टिस कीजिए, आप उससे यूज़ टू हो जाइए। उसके बाद just go to the battle ground and just knock your enemies. तो ये था आज का वीडियो, और आप मुझे कमेंट्स कीजिए, लाइक कीजिए मेरे वीडियोस को, और मुझे बताइए आप मैं आपके लिए कौन सा वीडियो बनाऊं, और जो आप मुझे चाहते हैं कि मैं अगले हफ्ते या नेक्स्ट टाइम आपके लिए लेके आऊँ। तो ये हमारे जो है इस वीडियो में इतना ही था आज के लिए। तो अंटिल देन नेक्स्ट टाइम आप अपना नेक्स्ट टाइम के लिए मैं अपना आपका नया वीडियो लाने वाला हूँ बहुत जल्द। तो until then take a very good care of yourself and have a good day.